दोस्तों ALP और टेक्नीशियन का जो एग्ज़ाम होने वाला है तो उसके लिए दोस्तों ये पिछला जो एग्ज़ाम हुआ था उसका प्रीवियस क्वेश्चन डेली अपलोड किया जा रहा है और आपका प्रैक्टिस सेट भी हो जाएगा कि आपका कितना तैयारी है एग्ज़ाम को लेकर। तो दोस्तों ALP का एग्ज़ाम नवंबर में होने वाला है, उसके लिए दोस्तों डेली अपना प्रैक्टिस सेट लगाइए। सेट लगाने से ये होगा कि आपका तैयारी कौन सा कितना है और किस टॉपिक से क्वेश्चन आपका फंस रहा है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। अगर चैनल पर पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए डेली वीडियो देखने के लिए, जो कि पेपर है दो इक्कीस एक दो हज़ार उन्नीस का। देखते हैं पहला क्वेश्चन है कि खाली स्थान कंप्यूटर को तार संयोजित कनेक्शन वाले नेटवर्क से जोड़ने का सर्वाधिक आम तरीका है। क्या है दोस्तों? ऑप्शन नंबर थर्ड ईथरनेट। अगला क्वेश्चन है कि उस घन के विकर्ण की लंबाई ज्ञात कीजिए जिसकी भुजा तीन सेंटीमीटर है। तो दोस्तों घन के विकर्ण बराबर क्या होता है? घन के विकर्ण बराबर रूट थ्री गुने भुजा होता है। भुजा तीन सेंटीमीटर है तो आंसर कितना आ जाएगा? Three root three, option number two. चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्ड है कि यदि किसी इकाई में एक या अधिक चल भाग है तो चल भागों की चरम स्थिति का संकेत निम्नलिखित में से कौन है? ऑप्शन नंबर थर्ड है लंबे डैश युक्त दोगुने डॉट वाली पतली रेखा। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर है कि देखिए ई एफ जी और एच, जो कि ई एफ जी और एच दोस्तों जो कि चार लोग हैं, एफ और एच एक दूसरे के बगल में बैठे हैं, एफ और एच दूसरे के बगल में, ई और जी एक दूसरे के बगल में बैठे हैं। तो ई जी एच और एफ के बगल में नहीं बैठना चाहता है, एच ई के बगल में नहीं बैठना चाहता है, तो दोनों किनारों पर कौन सा बैठा होगा? तो एच और जी, ऑप्शन नंबर फोर। चलिए अगला क्वेश्चन है, कुछ आकृति को चयन कर जो शेष आकृति से भिन्न है। आप लोग देख लीजिए चार आकृति दिया गया है, इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर टू आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, उष्मा को मापने के लिए किस मीटर का उपयोग करते हैं? तो दोस्तों उष्मा के मापने के लिए कैलोरी मीटर का उपयोग करते हैं, ऑप्शन नंबर टू। अगला क्वेश्चन है कि उत्तोलकों में बीम को पकड़ने के लिए बेयरिंग या अन्य उपकरण की आवश्यकता होती है, कौन से दोस्तों? ऑप्शन नंबर थर्ड, तृतीय श्रेणी का। चलिए अगला क्वेश्चन है कि किसी कूट भाषा में दोस्तों दिया गया है, भागा को गुणा दिया गया है, माइनस को प्लस दिया गया है, गुणा को भागा और भागा को माइनस, तो उसी का प्रयोग करके two minus six into three plus four बराबर क्या है, तो आप लोग देख लीजिए ये डिवाइड है, भागा है, तो आप लोग को चेंज करके हल करना है। करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर वन आएगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन है कि एक वस्तु को छः सौ बयालीस रुपये में बेचा गया, उसका मूल्य छः सौ रुपया है। देखिए छः सौ बयालीस रुपये में बेचा गया है, आप कितना में खरीदा था? छः सौ में खरीदा था। कितना का लाभ हुआ? बयालीस रुपया का। तो दोस्तों छः सौ में खरीदा था और छः सौ बयालीस में बेच दिया, यानी बयालीस रुपये का लाभ हुआ। तो कितना का, किस पे लाभ हुआ? इस पे छः सौ पर, और इंटू हंड्रेड कितना हो जाएगा? दो जीरो से दो जीरो, यानी छः सत्ते बयालीस, यानी सात परसेंट का लाभ हुआ। पूछ रहा है कि अर्जित लाभ का प्रतिशत ज्ञात करना है, सात परसेंट यानी सात बटा हंड्रेड कर देंगे तो जीरो पॉइंट जीरो सेवन आ जाएगा, ऑप्शन नंबर वन। अगला क्वेश्चन है कि एक जीरो पॉइंट फाइव के जी वजन की गेंद को बीस ग्राम ऊंचाई इमारत के शीर्ष से गिराया जाता है, तो भूमि पर पहुंचने से ठीक पहले गेंद की गतिज ऊर्जा क्या होगी? जी is equal to दस मीटर पर सेकंड स्क्वायर है, ऑप्शन नंबर टू आएगा, सौ जूल। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है कि रक्त के उचित स्कंदन के लिए निम्नलिखित में से किस विटामिन की आवश्यकता होती है? तो दोस्तों विटामिन के, रक्त के उचित स्कंदन अब विटामिन के के लिए। चलिए अगला क्वेश्चन है, दिया गया है कि दो सेकंड एक त्वरणशील एक कार, एक सेकंड एक त्वरणशील कार त्वरणशील उसी कार से खाली स्थान गुनी अधिक दूरी तय करेगी। तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर ए आएगा, कितना? फोर, चार गुनी तय करेगी। निम्नलिखित में से उस पदार्थ की पहचान करें जिसकी विशिष्ट ऊष्मा धारिता उच्चतम होती है। तो दोस्तों पानी की विशिष्ट ऊष्मा धारिता की सबसे ज़्यादा होती है। किस पदार्थ की पहचान जिसकी विशिष्ट ऊष्मा उच्चतम होती है? तो पानी की विशिष्ट ऊष्मा अधिक होती है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन है कि लगाए गए बल को संतुलित करने के लिए लगने वाले प्रतिरोध और लगाए गए बल के अनुपात को क्या कहते हैं? यांत्रिक लाभ कहते हैं। जो कि लगने वाले प्रतिरोध और लगाए गए बल के अनुपात को क्या कहते हैं? यांत्रिक लाभ कहते हैं। चलिए अगला क्वेश्चन है, एक अश्वशक्ति बराबर कितना वाट होता है? तो एक एचपी बराबर दोस्तों सात सौ छियालीस वाट होता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एटीन है कि बारह सेंटीमीटर व्यास वाले एक ठोस गोले की पिघलाया गया, तीन गोले बनाए गए, यदि दो गोलों के व्यास छः छः सेंटीमीटर दस सेंटीमीटर है, तीसरे गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा? तो दोस्तों कितना आ जाएगा इसका करेक्ट आंसर? चौंसठ पाई। आप लोग बनाइएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, रीजनिंग से दिया गया है कि तेरह सौ सत्तावन ये दिया गया है चौंसठ, तो तेरह सौ, तेरह हज़ार पाँच सौ सेवन नाइन उनासी, तो बराबर क्या होगा? तो ये दोस्तों चार का स्क्वायर, चार का क्यू है, अगला आ जाएगा पाँच के क्यू। चलिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी दिया गया है कि निम्न जो कि सही बनाने दो चिन्हों का आपस में बदल कर। देखिए दोस्तों दिया गया बारह माइनस तीन डिवाइड आठ इंटू टू डिवाइड चार बराबर सोलह, दो, दो चिन्ह को आपस में चेंज करके इसको हल करना है। अगर इसका कमेंट बॉक्स में दोस्तों ट्वेंटी का आप लोग कमेंट बॉक्स में आंसर बता रहा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है कि सौ रुपये की राशि पर दस प्रति, ना, सौ रुपये की राशि है, दो वर्षों के लिए दस प्रतिशत वार्षिक दर, चक्रवृद्धि ब्याज साधारण ब्याज का अंतर ज्ञात करना है। तो देखिए राशि कितना है दोस्तों, सौ रुपया, ये दो वर्षों के लिए, तो पहला कितना, पहला दस परसेंट, दूसरा भी दस परसेंट अगर ब्याज निकालते हैं तो कितना हो जाएगा, ये दस हो जाएगा, ये दस, पहला दिन पहला वर्ष के लिए दस रुपये ब्याज मिलेगा, दूसरा वर्ष के लिए दस रुपये, यानी बीस रुपये ये साधारण ब्याज हो गया। और चक्रवृद्धि ब्याज में क्या होता है, ब्याज का भी ब्याज लगता है, तो इसका भी एक बटा दस परसेंट, ये जो दूसरा साल भी दस परसेंट है, तो ये कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। तो टोटल कितना हो जाएगा दोस्तों चक्रवृद्धि ब्याज, यानी बीस एक इक्कीस रुपया। और ब्याज कितना मिला है, बीस रुपया, चक्रवृद्धि ब्याज कितना मिला, इक्कीस रुपया, कितना का अंतर हुआ, एक रुपया का। तो ऑप्शन नंबर एक सही है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर बाईस है। पाइप ए पचास मीटर क्यूब पर घंटा की दर से एक टंकी को भरता है, पाइप बी उसी टंकी को भरने में चार घंटे लगाते हैं, तो एक साथ खोले जाने पर वे उसी टंकी को दो घंटे में भर देते हैं, तो टंकी का आयतन ज्ञात करना है। तो इसका करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर टू आएगा, दो सौ मीटर क्यूब। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है। किसी आइसोमेट्रिक दृश्य का उपयोग करते समय आप अपने आरेख को तीन अक्षों पर रेखांकित करते हैं तो जो एक दूसरे से खाली स्थान के कोण पर स्थित है, कितना, एक सौ बीस डिग्री। चलिए अगला क्वेश्चन है, दिया गया है कि लंबाई एल और त्रिज्या आर वाले एक बेलनाकार तार का प्रतिरोध आर है, तो उस पदार्थ से बने दोगुनी लंबाई और दोगुनी त्रिज्या वाले तार का प्रतिरोध कितना होगा, तो दोस्तों आर बाई टू होगा, आप लोग देख लीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन है कि बिंदु टू थ्री और का एक्स अक्ष का प्रतिबिंब क्या होगा, तो इसका एक्स अक्ष का प्रतिबिंब दोस्तों टू माइनस थ्री होगा। चलिए अगला क्वेश्चन आप लोग बनाइएगा। चलिए उन्नीस सौ संतानवे में अमेरिकी अंतरिक्ष यान पथफाइंडर किस ग्रह पर उतारा है? दोस्तों मंगल ग्रह पर, जो कि मंगल ग्रह के कितने उपग्रह है दोस्तों, दो, फोबोस और डिमोस। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, निम्नलिखित में से कौन सा तृतीय श्रेणी का उत्तोलक नहीं है? तो दोस्तों एक पहिए का ठेला जो है ना तृतीय श्रेणी का उत्तोलक नहीं है। कौन कौन है? चिमटा है, स्टेपलर है, हॉकी डिस्क है, जो कि तीन तीसरी श्रेणी का उत्तोलक। चलिए अगला क्वेश्चन है, दिया गया है कि यदि किसी समचतुर्भुज का क्षेत्रफल छियानवे स्क्वायर सेंटीमीटर विकर्ण छः सेंटीमीटर, दूसरे विकर्ण की लंबाई क्या होगा? तो दोस्तों ये जो है समचतुर्भुज दिया गया है, जबकि इसका विकर्ण छः सेंटीमीटर है, तो ये दूसरा विकर्ण की लंबाई ज्ञात करना है, जबकि इसका क्षेत्रफल दिया गया कितना, छियानवे, जो कि छियानवे सेंटीमीटर स्क्वायर। तो समचतुर्भुज का क्षेत्रफल निकाल लीजिएगा, पहला विकर्ण दूसरा विकर्ण निकल जाएगा जिसकी बत्तीस सेंटीमीटर स्क्वायर। चलिए अगला क्वेश्चन है, question number twenty nine, sec thirty degree plus cos thirty degree, तो दोस्तों कितना आ जाएगा, ऑप्शन नंबर फोर आएगा। कितना? ऑप्शन नंबर फोर। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी आएगा, थर्टी। नीचे दिए गए विकल्प उस विकल्प पूर्ण कर असमार्थित शब्द ज्ञात कीजिए। दोस्तों ऑप्शन नंबर थर्ड जो है ना, ये पुनर्व्यवस्थित करे और असमार्थित शब्द को ज्ञात करें। ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है कि सौ ग्राम के एल्युमिनियम के टुकड़े जो कि विशिष्ट ऊष्मा इतना है का ताप दस डिग्री सेल्सियस बढ़ाने के लिए उसे कितनी ऊष्मा दी जानी चाहिए। चलिए इसका आंसर देखते हैं। ऑप्शन नंबर फोर आएगा नौ सौ जूल। चलिए अगला क्वेश्चन दिया गया है दोस्तों, ये पूरा दिया गया, इसका बहुलक ज्ञात करना है। तो दोस्तों बहुलक कैसे ज्ञात करते हैं, जो संख्या ज़्यादा रहती है वही बहुलक होता है। तो इसमें चौबीस जो है ना सबसे ज़्यादा संख्या है, तो ये ऑप्शन नंबर डी आएगा, ऑप्शन नंबर फोर। चलिए अगला क्वेश्चन है कि ए और बी किसी कार्य को, देखिए ए प्लस बी बारह दिन में, बी प्लस सी पंद्रह दिन में और ए प्लस सी छत्तीस दिन में, तीनों मिलकर उसका कितने दिन में पूरा करेंगे। तो तीनों का दोस्तों एलसीएम निकाल लो, उसके बाद इसका एफिशिएंसी निकाल लो, ये two A plus B plus C आ जाएगा, टू इधर आ जाएगा, हल कीजिएगा, A plus B plus C का मान निकल जाएगा। Option number C, option number third आएगा ग्यारह पॉइंट टू फाइव दिन में। चलिए अगला क्वेश्चन है कि दी गई श्रृंखला है अनुपस्थित करके विकल्पों को चुनना है। तो दोस्तों ये क्वेश्चन मार्क है, इसके स्थान पर क्या आएगा आप लोग देख लीजिए। करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर फोर आएगा। अगला क्वेश्चन है, वायुमंडल में उच्च स्तर स्तरों मौजूद ओजोन खाली स्थान का उत्पाद कौन सा? ऑप्शन नंबर थर्ड, ऑक्सीजन पर पराबैंगनी विकिरण के प्रभाव। चलिए अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस वर्ष 2018 में आयोडीन सॉरी 2018 में बैडमिंटन एसोसिएशन ऑफ इंडिया का नया अध्यक्ष चुना गया? Option number third, Himanta Biswa Sarma. चलिए अगला क्वेश्चन है कि दिया गया है यदि एक कार 3.2 मीटर पर सेकंड के त्वरण के साथ चलना शुरू करती है तो 20 सेकंड बाद उस कार का वेग क्या होगा? तो दोस्तों उसका वेग ज्ञात करना है, क्या टाइम दिया गया और ए दिया गया है, एक्सेलरेशन दिया गया है। इसका करेक्ट आंसर दोस्तों ऑप्शन नंबर फोर आ जाएगा। कितना? फोर आएगा, चौंसठ। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, थर्टी एट। उस विकल्प को चयन करें जो दूसरे पद से उसी प्रकार संबंध। देखिए टमाटर का संबंध लाल से है तो पत्ता का संबंध किससे है? हरा से। टमाटर लाल होता है तो पत्ता क्या होता है? हरा होता है। अगला दिया गया वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात की जो अट्ठाईस से गुणा करने पर प्राप्त संख्या पूर्ण वर्ग बन जाएगी। तो दोस्तों वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात करना है जो अट्ठाईस से गुणा करने पर प्राप्त संख्या पूर्ण वर्ग बन जाएगी। तो इसका करेक्ट आंसर कितना आ जाएगा? ऑप्शन नंबर फोर, जो कि अट्ठाईस का आप लोग कीजिएगा तो ये कितना आ जाएगा, सात से चार, यानी चार जो है वर्ग हो गया पूर्ण वर्ग, और सात एक ले लेंगे और तो ये सात पूरा वर्ग हो जाएगा। ऑप्शन नंबर फोर जो है ना, सात की कमी सात लेंगे ना, गुणा करेंगे तो ये पूर्ण वर्ग बन जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है कि पंजाबी त्यौहार लोहड़ी में प्रकृति के किस तत्व की पूजा की जाती है? ऑप्शन नंबर टू अग्नि की। चलिए अगला क्वेश्चन है कि 12 वोल्ट बैटरी को 5 ओम प्रतिरोध के साथ समानांतर में जोड़ा जाता है तो उस बैट इस बैटरी के द्वारा प्रदान की जाने वाली धारा ज्ञात करना है। जबकि दी वोल्ट भी दिया गया, वोल्ट दिया गया है, जबकि आर दिया गया दोस्तों पाँच, और इसका आई निकालना है। तो R is equal to V is equal to क्या होता है दोस्तों, I R. तो I is equal to V बटा आर हो गया। भी कितना है दोस्तों बारह, आई कितना है पाँच। आप लोग हल कीजिए, टू पॉइंट फोर एम्पियर आएगा, ऑप्शन नंबर ए आ जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन है, दिया गया है कि क्रमशः बीस ओम तीस ओम के दो प्रतिरोध समानांतर में जोड़ा जाता है। इस संयोजन को आठ ओम के एक प्रतिरोध और बारह वोल्ट की एक बैटरी के साथ श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। तो तीस ओम वाले प्रतिरोध में प्रवाहित धारा कितनी होगी? तो आप लोग बनाइएगा, करेक्ट आंसर zero point two four ohm ampere आएगा। अगला क्वेश्चन है कि दिया गया कथन और निष्कर्ष, सप्ताह में पाँच कार्य दिवस होने के कर्मचारी का तनाव कम होगा। तो धारणा में दिया कर्मचारी हमेशा व्यक्तिगत समस्याओं की वजह से परेशान होते हैं। दूसरा दिया गया पाँच कार्य दिवसीय सप्ताह नया वैश्विक रुझान है। ऑप्शन नंबर टू न तो धारणा एक और न ही धारणा दो निहित करता है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है कि अच्छी हाउसिंग कीपिंग निम्नलिखित में से किसके लिए आवश्यक है? अच्छी सुरक्षा व्यवस्था के लिए। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव है उस एक पिंड अपनी विरामावस्था इतना चलना शुरू करता है और एक शख्स को इतना दिया गया है, तो इसकी यात्रा के दौरान इतना और इतना के बीच इसका औसत वेग क्या होगा? ऑप्शन नंबर वन आएगा, तेरह पॉइंट फाइव। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि दिए गए विकल्पों में से विषम शब्द को चुनना है, सूर्य, पृथ्वी, शुक्र और मंगल। सूर्य जो एक तारा है। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन है, किसी विद्युत धारा के सतत बंद मार्ग को क्या कहा जाता है? वैद्युत परिपथ। चलिए अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट है, जो कि श्रृंखला को दिया पूरा करना है। क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या आएगा? तो आप लोग बनाइएगा दोस्तों, इसका करेक्ट आंसर zero point nine one आएगा। आप लोग देखिए कितना सही हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक वस्तु को सात सौ साठ रुपये में बेचने पर नौ पाँच प्रतिशत की हानि होती है, तो वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा? देखिए दोस्तों, सात सौ साठ रुपये बेचने में पाँच प्रतिशत की हानि हुई, यानी पंचानवे प्रतिशत। पंचानवे प्रतिशत का मान कितना है? सात सौ साठ। तो एक is equal to सात सौ साठ बटा पंचानवे और हंड्रेड परसेंट निकाल लो, तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन नंबर टू आएगा, कितना? आठ सौ। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन है जो कि पचास नंबर, यदि एच जी और एच का अर्थ होता है एच जी की बहन है, जी माइनस एच का अर्थ होता है एच जी की पुत्री है, जी प्लस इतना, तो दोस्तों इसका correct answer option number third आएगा, जो कि आप लोगों को हल करना है कि क्यू पी का पिता है, प्रदर्शित करना है।
तो ऑप्शन नंबर थर्ड जो एक करेक्ट आंसर है। तो दोस्तों 50 क्वेश्चन कंप्लीट होता है आपका, 50 में कितना सही हुआ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। जय हिंद, वंदे मातरम।